हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. आज हम बात करेंगे कि आ, ऐसे कुछ NATURAL FOOD क्या हैं कि जिससे हमारा STRENGTH, STAMINA और सेक्स पावर बढ़ सकती है। तो बहुत सारे लोगों ने हमसे एक सवाल किया कि कुछ NATURAL FOOD हमें सजेस्ट करिए, वो कुछ विटामिन्स या फिर कुछ इस तरह की स्टिमुलेट के लिए टैबलेट नहीं लेना चाहते। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम बहुत सी ज़्यादा नेचुरल चीज़ों का चुनाव करें और जितना ज़्यादा हो सके हम NATURAL FOOD लें, नेचर के साथ रहें और नेचुरली ही हम अपनी STRENGTH को बढ़ाने की कोशिश करें, तो ये बहुत एक अच्छा मूव रहेगा। तो आज मैं आपको 10 ऐसे फूड के बारे में बताऊंगा कि जो इजीली अवेलेबल हैं, सब लोग ले सकते हैं, बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है और इससे क्लिनिकली जो रिसर्च में हमारे पास डेटा है, आपकी STRENGTH, सेक्सुअल STRENGTH काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। इससे आपको अच्छा प्रोटीन मिलेगा, ये टेस्टोस्टेरोन के सिक्रीशन में आपको रेगुलेट करने में मदद करता है और आपको ओवरऑल STAMINA भी इससे काफ़ी इम्प्रूव होता है। तो आप अपने खाने में एग शामिल करें। एग में काफ़ी अच्छा प्रोटीन होता है और काफ़ी अच्छे मिनरल्स, विटामिन्स होते हैं, तो ये आपकी सेक्सुअल ड्राइव को नेचुरली बूस्ट करता है। तो आप एग शामिल करें, नंबर वन एग। दूसरा, आप वाटरमेलन आप शामिल कर सकते हैं। इसको नेचुरल, नेचर ने हमें जो दिया है, नेचुरल वियाग्रा कहा जाता है। So that is a very good source. तीसरा है आप केसर मिल्क, केसर किसी भी फॉर्म में खा सकते हैं या फिर केसर का मिल्क आप लें। Kesar is a very good multivitamin, is a good for STRENGTH. ये आपकी दिमागी स्वास्थ्य के लिए, ये आपके लंग्स के स्वास्थ्य के लिए और ये आपके सेक्सुअल STRENGTH के लिए, that's work as a tonic. तो ये आप केसर अपने खाने में शामिल करें। उसके बाद आता है फ्रूट्स में आप एप्पल खा सकते हैं, ये बहुत अच्छा है। और कॉफ़ी आप ले सकते हैं, एक से दो अच्छी फ़िल्टर कॉफ़ी, मिल्क की कॉफ़ी आपको हेल्प कर सकती है आपकी सेक्स डिज़ायर को रेगुलेट करने में और स्टिमुलेट करने में। नेक्स्ट है ग्रीन वेजिटेबल्स। आप जितनी ग्रीन एंड रेड वेजिटेबल्स आप खाएं उससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा, आप उससे एंटीऑक्सीडेंट मिलेगा, विटामिन सी मिलेगा, प्लस वो आपके जो ब्लड का सर्कुलेशन है उसको रेगुलेट करने में काफ़ी मदद करता है। नेक्स्ट है इन ड्राई फ्रूट्स आलमंड, आप बादाम खाएं, that is also contain a good calcium and the good quality of fat, तो ये आपको मदद करेगा। Walnut is good for your brain health as well as omega three fatty acids है इसके अंदर, अच्छा प्रोटीन मिलेगा, अच्छा कैल्शियम आपको इससे मिलेगा और ये आपकी सेक्सुअल ड्राइव को भी रेगुलेट करने में काफ़ी मदद करता है।
उसके बाद आता है कि आप रोस्टेड चिकन ले सकते हैं और फ़िश खा सकते हैं, दोनों ही बहुत अच्छा सोर्स है। दोनों में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स है, आपको गुड क्वालिटी कोलेस्ट्रॉल मिलता है, इससे आपको प्रोटीन मिलेगा, कैल्शियम मिलेगा, अच्छा फैट है जो कि आपके टेस्टोस्टेरोन को रेगुलेट करने में काफ़ी मदद करता है। नेक्स्ट है आपका, आप घी ले सकते हैं, देसी घी जिसे हम कहते हैं, काओ या भैंस का जो घी है वो काफ़ी अच्छा सोर्स है। इसमें विटामिन डी है, गुड क्वालिटी कोलेस्ट्रॉल है, फैट है, क्योंकि cholesterol is is needed to regulate the testosterone secretion, ये आप ले सकते हैं। और यदि आप बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं तो आप मटन भी खा सकते हैं, बट मटन वही लोग खाएं कि जो फिज़िकली ज़्यादा वीक हैं या जिनको ईजीली डाइजेस्ट हो जाता है, because mutton and red meat is not recommended, digestion का कुछ लोगों को प्रॉब्लम रह सकता है, तो वो ये सब अवॉइड करें। आ, वो मटन की जगह अश्वगंधा ले सकते हैं, अश्वगंधा नेचुरल फॉर्म में भी ले सकते हैं और कैप्सूल विटामिन के फॉर्म में भी अवेलेबल है। That is also regulate your sexual strength. तो ये दस ऐसे फूड हैं जो बहुत ही अवेलेबल हैं, पॉकेट फ्रेंडली हैं, नेचुरली मिल जाते हैं, तो आप ये अपने खाने में शामिल करिए। रेगुलर एक्सरसाइज करिए, अच्छी नींद लीजिए, अपनी स्लीप को जितना आप सस्टेन करेंगे, रेगुलरली एक्सरसाइज करेंगे, स्ट्रेस को मैनेज रखेंगे, तो आप नॉर्मली आप अपनी स्ट्रेंथ को रेगुलेट कर सकते हैं। Thank you very much and take care yourself.